Let's do question number 8 of exercise 3E that is whole number question number 8 is what least number must be subtracted from itna 13601 to get a number exactly divisible by 87 वो पूछ रहा है 13601 में से कितना subtract करें कि वो 87 से exactly divisible हो जाए तो कैसे करेंगे number दे रखा है हमें 13601 तो इसे divide करके देखेंगे जब भी हमें minus करना होता है कि कौन सा ऐसा number है कि कितना minus करें कि वो exactly divisible हो जाए जब भी ऐसा होता है तो हम क्या करते हैं कि जो भी remainder आता है उस पहले हम divide करके देखते हैं उसी number से 87 से और जो भी remainder आएगा उसको हम subtract कर देंगे like देखिए इसको हमने divide करके देखा 13601 को हमने 87 से divide करके देखा कि यह पूरा पूरा जा भी रहा है या नहीं जा रहा तो अब देखिए 87 टूजा कितना होता है टू सेवन जादा हो जाएगा तो 87 वन जाएज 87 तो कितना है 16 में से 7 गाइज 9 12 में से 8 गाइज 4 जीरो तार लिया तो अब 87 फोर जाएज 4 7s are 28 to carry 4 8s are 32 33 and 34 यह कम है तो 87 6 6 7s are 42 4 carry 6 8s are 48 49 50 51 52 यह जादा हो जाएगा तो 87 5s जाएगा 5 7s are 35 5 is a 40 and 43 तो हमारा गया 5s are 4 35 तो यह कितना आ गया 10 में से 5 गाइज 5 8 में से 3 गाइज अगें 5 और उपर से हम 1 उतार लिया तो 87 अब 7 के केस में 1 कहां आता है लास्ट में यह तो 3 जा आता है 3 7s are 21 to carry 3 8s are 24 25 26 यह तो बहुत कम बैट रहा है लेकिन आप 6 जा देखें 5 22 बैट रहा है तो हमने 6 किया 5 22 क्योंकि अगर हम 7 जा करेंगे तो वह जादा हो जाएगा obviously 87 एड हो जाएगा 5 22 में तो यह माइनस कितना है 11 में से 2 गैस 9 and 4 में से 2 गैस 2 हम अगर इस नंबर को 87 से डिवाइड करते हैं तो हमारा remainder 29 होता है तो इसका मतला हमें वह पूछ रहा है कितना number subtract करें subtract के case में जितना भी remainder आता है वह जो जिस number को डिवाइड करना था exactly उस number में से minus कर देते है तो जो number आएगा वह exactly divisible होगा 87 से हमने क्या किया है now we subtract जितना भी remainder हमेशा याद लगेगा subtract के case में remainder minus कर देंगे dividend में से we subtract 29 from 13601 then we get we get कितना आएगा हमारा 13601 minus 29 कितना आजाएगा 11 में से 9 गैस 2 and 9 में से 2 गैस 7, 5, 3 and 1 तो ये जो number आया है this will be exactly divisible by 87 hence आप करके भी देख सकते हैं अगर चाहें तो 13572 is exactly divisible by exactly divisible by 87 answer let's do next question now next question is what least number must be added to 1056 कितना छोटे से छोटा number 1056 में add किया जाए to get a exactly divisible by 23 जिससे कि ये exactly divisible हो जाए 23 से अब आपने देखा होगा 8th question में हमने subtraction कहा था अब 9th question में वो addition कह रहा है कितना number add किया जाए minimum number तो वो number था हमारा 1056 1056 में कितना number add किया जाए कि वो exactly divisible हो जाए हमारा 23 से right divide हो जाए जो number आए वो 23 से हमारा divide हो जाए add के case में क्या करते हैं आप देखिए जो add के case में करेंगे जो number था उसको हम 23 से divide के यही हमने last question में किया था 1056 को हमने 23 से divide किया तो 23 फॉर्जा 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 ट्वेल्फ कैरी वन फॉर्टू जा ए टन नाइन फॉर्जा गया तो फॉर्जा आया हमारा 92 तो यह कितना आ गया 3 and 10 में से 9 गया 1 अब हम 6 उतार लेंगे तो 23 फॉर्जा दिखते हैं इसमें रिमेंडर बच रहे तो अब एड के केस में क्या करते हैं तो अब एड के केस में क्या करते हैं देखिए हमारा यहां रिमेंडर बच रहे 21 तो एड के केस में हम जो 45 कोशन्ट आया उससे next कोशन्ट ले लेंगे क्या है 45 के बाद next number क्या होता है 46 तो हम अब इस डिवाइजर को 46 से multiply करके देखेंगे now if we multiply add के केस में हम कोशन्ट का next number लेते हैं हमें कितना मिलेगा देखिए 23 को हमने 46 से multiply किया तो 6 3s are 18 carry 1 6 2s are 12 and 13 4 3s are 12 carry 1 4 2s are 8 and 9 तो यागे 8 5 and 10 we get 1058 देखिए अब यहां कितना था 1056 और हमारा 46 से multiply करके कितना है 1058 तो हमें कितना add करना चाहिए इस number में कि यह बन जाय तो अध करना चाहिए so we have to add we have to add add के केस में हमें कितना add करना चाहिए 1056 में यह तो add करना चाहिए जिससे कि हमारा number 1058 हो जाए अन्सट.